छठ पूजा के मौके पर बिहार की राजधानी पटना में कलाकारों और विद्यार्थियों ने गंगा नदी के तट पर विशाल पेंटिंग लगाई है। इसका मकसद पूरी दुनिया में इस त्यौहार का संदेश फैलाना है। तीन दिन की छठ महोत्सव 28 अक्टूबर शुक्रवार से शुरू होगा। यह पेंटिंग 21 फुट लंबी 15 फुट चौड़ी है। Amity university professor doctor V Pandey ने बताया कि हम चाहते हैं कि इस त्यौहार का संदेश पूरी दुनिया तक पहुंचे। इस पेंटिंग को वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में भेजा जाएगा ताकि पूरी दुनिया इसे देख सकेगी। पेंटिंग बनाने वाले विद्यार्थियों में शरीक छात्रा अंकिता ने बताया कि इसे सूती कपड़े और प्रमाणिक रंगों से बनाई गई है। एक अन्य छात्रा शालिनी ने बताया कि अब तक छठ को लेकर कोई विश्व रिकॉर्ड नहीं था। हम बिहार की कला को संस्कृति के प्रसार के लिए यह कदम उठा रहे हैं। यह पेंटिंग बनाने के लिए हल्दी, नील, चंदन पाउडर जैसे प्राकृतिक उत्पादों का इस्तेमाल किया गया है। तीन दिनी छठ महोत्सव 28 अक्टूबर शुक्रवार से शुरू है। छठ पूजा की शुरुआत शुक्रवार से हो रही है। उनतीस अक्टूबर को खरना है। 30 अक्टूबर को अस्ताचलगामी यानी डूबते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाएगा। इसके अगले दिन सुबह यानी 31 अक्टूबर को उदयगामी यानी उगते हुए सूर्य को अर्घ देकर छठ पूजा का समापन होगा। तो देखा आपने कितनी बड़ी पेंटिंग एक गंगा किनारे नदी पर बनाई गई। इस पेंटिंग को देखकर आपको क्या लगता है कि विश्व रिकॉर्ड बना पाएगी या नहीं? comment बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।